दोस्तों वावी एक नई स्मार्ट वाच अपनी बहुत जल्दी लांच करने वाला है वावी वाच जी टी टू प्रो और ये इसके स्पेसिफिकेशन से यहां पर बाहर आ गए है साथ इसकी प्राइस हो गए अभी पता चल गई है तो आज की इस वीडियो में आपको सब कुछ पता चलने वाला है वावी वाच जी टी टू प्रो के बारे में तो सुरुवात करते हैं दोस्तों इस स्मार्ट वाच की डिस्प्ले कर लेके तो Huawei Watch GT2 Pro में आपको 1.39 इंच की circular display देखने को मिलेगी OLED की यहाँ पर display आपको मिल जाएगी साथी साथ 454 x 454 pixels के resolution देखने को मिल जाएगे स्टेलनेस स्टेल किसकी body होगी और जो strap होगा वो leather का है यहाँ पर use किया गया है और आपको Huawei Watch GT2 Pro सिर्फ एक ही वेरेड में देखने को मिलती है 46mm size के साथ मैं बात करें अगर इसके processor की तो Huawei Watch GT2 Pro में Karen A1 chipset का processor मिल जाता है 32MB की RAM होने वाली है 4GB की internal memory होगी और काफी सारे controls आप यहाँ पर कर पाऊगे जिसे music playback हो गया GPS मिल जाता है, accelerometer मिल जाता है, gyroscope है, borometer है, compass, GPS यह सारे चीज़ें आपको इस smart watch में देखने को मिल जाती है साथ ही साथ Huawei Watch GT2 Pro 50 meter water resistant भी होने वाली है Huawei Watch GT2 Pro में heart rate sensor मिलता है, SPO2 sensor भी देखने को मिल जाता है बात करें अगर इसके operating system की तो आपको पता है कि Google ने Huawei को एक इसाप से band कर रखा है तो GMS की तो service यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलती लेकिन Huawei Watch GT2 Pro में आपको light OS देखने को मिल जाता है जो साथ Huawei का खुद का OS है साथ ही साथ आपको activity tracking वाले सारे modes almost इसमें देखने को मिल जाते हैं जिससे sleep monitoring हो गई, stress monitoring हो गई, blood oxygen label हो गया, running हो गया, swimming हो गया सारा activity data आपको इस watch में देखने को मिल जाता है और खास बात यह है कि Huawei Watch GT2 Pro में आपको wireless charging का support मिलता है इसका जो पुराना version है उसमें आपको magnating dock और गयरा मिलता है जिसके मलब से आप charge कर सकते हो उसमें wireless charging का support नहीं है लेकिन Huawei Watch GT2 Pro में आपको wireless charging का भी support मिल जाता है इसके साथ ही साथ दोस्तों Huawei Watch GT2 Pro को आप Android और iOS दोनों smart phone पर use कर सकते हो क्योंकि इसमें Bluetooth 5.1 देखने को मिल जाता है और दोस्तों Huawei Watch GT2 Pro में आपको 455 image की battery मिलती है company claim करती है कि आपको 2 week का battery backup मिलेगा single charge पे तो फिलाल दोस्तों अभी यही details निकल कर आई है Huawei Watch GT2 Pro के बारे में और इसकी कुछ actual footage वगरा निकल कर भी आ गई है आप देख सकते हूँ यह rendered image है जो बताया जा रहा है कि ऐसे ही देखेगी Huawei Watch GT2 Pro वैसे दोस्तों आपको बता दूँ इसके price के बारे में तो exact price वगरा निकल कर तो अभी फिलाल नहीं आई है लेकिन आप इतना उनमान लगा के चलिए कि यह वाच आपको 15-20,000 रुपए तक देखने को मिल सकती है अब इंडिया में कब तक आएगी इसके बारे में कुछ अभी नहीं पता है फिलाल यह पहले globally launch होगी दिन उसके बाद में यह side से आपको इंडिया में देखने को मिल सकती है तो मिट करता हूँ दोस्तों के छोटी से information आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like करिए चैनल पर पहली बार है तो चैनल को subscribe करके वे like and hit करें कुछ ऐसे interesting वीडियो को देखने के लिए तो बस दोस्तों फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही मिलता हूँ मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में